दो दिन सेंट्रल जेल में काटने के बाद बेल पर रिहा होई सल्मान खान ने अपने घरवाल और साथी और फैंस का सुपरियादा किया आपको बता दे करी 20 साल पुनाने काले हिरंद के सिकार के मामले में सल्मान को जोटपूर की एक अदालत ने 5 साल कैद की सजा सुनाई थी इसके पास सल्मान करीब 50 घंटे जेल में रहे थे और फिर सनिवार को उन्हें जमानत पर चोड़ दिया गया था वो दो दिन तक मीडिया के सुर्ख्यों में रहे सल्मान के सपोर्ट में कई बोली बूर्ट सेल्बिलिटीज और फैंस ने संदेज भेजे थे इतना ही नहीं बलके आपको बता दे सोसल मीडिया पर सल्मान की सजा के खिलाब फैंस ने अपनी राय जहाईर की थी जोदपूर में कोट और जेल के बाहर भी सल्मान के फैंस का हुजूम लगा रहा था साथ ही उनके मॉंबै इस्थिद घर पर उनके फैंस काफी तैदाद में पहुचे थे इसी के साथ जानकारी देदे एक बैप साइट पर दिये एक इंटर्वियू में केटना कैफ ने अपनी साथी को लेकर खुलासा किया जी हा कुछ खबरों के माने तो जब केटना कैफ से पूछा गया कि उनकी साथी को लेकर अभी क्या ख्याल है तो उन्होंने चुपी साथते हुए कहा है कि अभी इस बारे में कुछ नहीं कह सकती इतना ही नहीं बलके सल्मान खान को लेकर पूछा गया तो कैट्रिना कैफ हैरान हो गई थी और मुश्क्राते हुए बातों को टाल दिया इसी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चेनल टॉप नियूज टॉप नियूज से आसिफ रह्मान की रिपोर्ट